Ten finger channel में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा आठ की गणित का प्रश्नावली छह दशमलव चार का प्रश्न क्रमांक एक का सातवें से लेकर बारहवें भाग तक हल करेंगे। इसके पहले के जो क्वेश्चन है फ़र्स्ट से लेकर सिक्स तक, वो मैंने इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में बताए हैं। तो आज हम देखते हैं इसके छठवें से लेके सातवें से लेके बारहवें भाग तक। इसका जो सातवां भाग है उसमें हमें दिया है पाँच हज़ार सात सौ छिहत्तर। इसका हमें भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करना है। तो मैंने आपको बताया था कि कोई भी संख्याएँ हैं उनको हम पहले लिख लेंगे और उनके इसको ये हम इसके निशान के अंदर लिख लेंगे। तो अब इसको दाईं ओर से दो दो के जोड़े बनाएँगे। तो ये पूरी चार संख्याएँ थी, दो दो के पूरे पूरे जोड़े बन गए। यहाँ पर मैंने एक से लेकर दस तक की संख्याओं के वर्ग लिख के रखे हैं। तो आपको ये क्वेश्चन करते करते आराम से याद हो जाएँगे। तो आपको इनको लिखने की ज़रूरत नहीं है एग्ज़ाम के लिए। आप जब घर में इसको सीख रहे हैं तब ये लिख के रख लीजिए। तो देखिए ये जो संतावन है ये किस किस के बीच आ रहा है? ये आ रहा है उनचास और चौसठ के बीच में। तो सात का वर्ग उनचास होता है और आठ का वर्ग चौसठ, इसलिए हम छोटी संख्या लेंगे। क्यों लेना है छोटी संख्या? जिससे हम संतावन में से माइनस कर सकें। तो ये हम लेंगे यहाँ पर सात का वर्ग, ये होता है उनचास। अब इसको हम माइनस करेंगे तो सत्रह में से नौ गए आठ, और यहाँ पर तो बचा शून्य। अब यहाँ पर हमने सात में सात जोड़े, ये हो गए चौदह। यहाँ पर इस तरफ़ थोड़ी सी एक अंक की जगह छोड़नी है। अब ये हमने जोड़ी से उतारा छिहत्तर यहाँ पर, तो ये देखिए चौदह है। अब यदि हम इस एक अंक को ढक ले यहाँ पर छह को, तो यहाँ बचा सतासी। चौदह का पहाड़ा सतासी तक देखें कितना आता है, चौदह छंग चौरासी होता है। तो हम इसको छह करके देख लेते हैं और छह छंग छत्तीस भी होता है, तो यहाँ हमें इकाई के स्थान पर छह मिल जाएगा। तो हम करके देखते हैं चौदह गुणा छः, सॉरी एक सौ छियालीस गुणा छः, क्योंकि हमने यहाँ चौदह पहले से था, छः ले लिया है। एक सौ छियालीस गुणा छः, छः छंग छत्तीस, छः चौको चौबीस और तीन सत्ताईस, छः एकम छः और दो आठ, ये पूरा पूरा आठ सौ छिहत्तर आ गया। तो हम एक सौ छियालीस गुणा छः करेंगे तो ये पूरा पूरा आ जाएगा आठ सौ छिहत्तर। इस तरह से इसका हमें वर्गमूल प्राप्त हो जाएगा संता पाँच हजार सात सौ छिहत्तर का, ये हो जाएगा छिहत्तर, और यही है इसका आंसर। अब इसी का हम देख लेते हैं आठवां भाग। इसमें हमें संख्या दी है यहाँ पर सात हजार नौ सौ इक्कीस।
तो अब हम इसका निकालते हैं वर्गमूल। इसको हम सेम प्रोसेस से पहले हम इसको इस वर्गमूल के निशान के अंदर लिख लेंगे। अब यहाँ पर दाईं ओर से दो दो संख्याओं के जोड़े बनाएँगे। अब ये जो उन्यासी है, ये आ रहा है हमारा सेवेंटी नाइन आ रहा है चौंसठ और इक्यासी के बीच में। तो हम यहाँ पर ले लेंगे आठ अठैया चौंसठ। ये हो जाएगा हमारा आठ अठैया चौंसठ। यहाँ पर माइनस करेंगे, नौ में से चार गए पाँच, सात में से छः गए एक, और ये हो गया आठ और आठ सोलह। यहाँ पर हमने इक्कीस उतारा क्योंकि इसमें जोड़े संख्या उतरती हैं। ये आ गया इक्कीस यहाँ पर, ये इसको साथ में ही लिखना है। अब यहाँ हम एक अंक छुपा लें इसका। ये आ गया एक सौ बावन। सोलह का पहाड़ा सबको आता होगा, जिनको नहीं आता हो वो थोड़ा सा याद करें, या इसको हम पंद्रह के भी अप्रॉक्स कर सकते हैं। तो ये होता है सोलह नाम एक सौ चवालीस, और यहाँ पर हमें एक चाहिए, नौ नाम इक्यासी भी होता है, तो यहाँ पर हम नौ लेके देखते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा एक सौ उनहत्तर गुणा नौ। इसको हम गुणा करके देख लेते हैं। नौ नाम इक्यासी, नौ छंग चौवन और आठ बासठ, नौ एकम नौ और छः चौदह, नौ और छः पंद्रह। तो ये हो जाएगा एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस। हम यहाँ पर ले लेंगे नौ, यहाँ पर भी नौ हो जाएगा, और ये पूरा पूरा गुणा होके आ रहा है एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस। तो यहाँ पर शेषफल बचा हमारा ज़ीरो। इस तरह से इसका वर्गमूल हो जाएगा सात हज़ार नौ सौ इक्कीस का वर्गमूल, ये हो जाएगा हमारा नवासी। नौवें भाग में हमें संख्या दे के रखी है पाँच सौ छिहत्तर। तो पाँच सौ छिहत्तर को हम इस निशान के अंदर लिख लेंगे। अब इसमें दाईं ओर से दो दो संख्याओं के जोड़े बनाना है, तो ये दो संख्याएँ तो हो गई, यहाँ पर पाँच अकेला बचा। अब पाँच किस किस के बीच में आता है? ये आता है चार और नौ के बीच में, तो हम यहाँ छोटी संख्या ले लेंगे, दो दूनी चार, यहाँ आ गया हमारा चार। तो यहाँ शेषफल बचा एक, दो में दो जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चार। अब यहाँ पर हमने छिहत्तर उतारा, तो ये चार पहले से है। अब यहाँ पर यदि हम एक अंकीय ढक लें तो चार चौको सोलह होता है, और हम इकाई के स्थान पर भी छः चाहिए है, इसलिए हम यहाँ पर चार लेके देखते हैं। तो ये हो जाएगा चार चौको सोलह, चार चौको सोलह और एक सत्रह, ये पूरा पूरा चला गया भाग। तो इस तरह से इसका जो वर्गमूल है पाँच सौ छिहत्तर का, वो हो जाएगा हमारा चौबीस।
अब इसी के नौवें भाग में हमें दिया है दसवें भाग में एक हज़ार चौबीस। तो एक हज़ार चौबीस को हम इस निशान के अंदर लिख लेंगे। अब यहाँ पर दो दो संख्याओं के हम जोड़े बना लेते हैं। तो ये दस है, ये दस किस किस के बीच में आ रहा है? नौ और सोलह के बीच में। तो हम छोटी संख्या ले लेंगे यहाँ पर। ये सभी संख्याओं के वर्ग लिख के रखें तो ये नौ और सोलह के बीच में आ रहा है दस तो तीन का वर्ग हम यहाँ पर ले लेंगे नौ। तो ये हो जाएगा तीन तिया नौ, यहाँ पर हमारा शेषफल बचा एक, और ये हो जाएगा तीन और तीन छः। अब यहाँ पर हमने उतारा चौबीस। अब ये तो एकदम सिंपल है, हम दो ले लेंगे तो दो दूनी चार और छः दूनी बारह। ये तो आप देख के ही बता सकते हैं कि यहाँ पर दो आएगा। तो दो दूनी चार और छः दूनी बारह हो जाएगा। इस तरह से एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल हो जाएगा हमारा बत्तीस। इसके ग्यारहवें नंबर पे हमें दिया है तीन हज़ार एक सौ छत्तीस। तो इसको भी हम सेम प्रोसेस करेंगे। सबसे पहले तो हम इसको निशान के अंदर लिखेंगे वर्गमूल के। अब इन दाईं ओर से दो दो संख्याओं के जोड़े बना लेते हैं। अब इकतीस है तो पचम पच्चीस होता है और छः छंग छत्तीस। तो इसको हम ले लेंगे यहाँ पर पाँच। ये हो जाएगा पचम पच्चीस। तो यहाँ पर इकतीस में से पच्चीस घटाएँगे, ये बचेगा छः। ये हो जाएगा पाँच और पाँच दस। यहाँ उतरेगा छत्तीस, जोड़े से संख्या उतरती हैं। तो अब ये देखिए, यहाँ पर ये बिल्कुल सिंपल है, छः लेंगे। कैसे बिल्कुल सिंपल हमने कह दिया, क्योंकि छः छंग छत्तीस ये पूरा पूरा आ जाएगा और छः एकम छः, इसको हम देख के ही बता सकते हैं। तो ये हो जाएगा छः छंग छत्तीस, ये पूरा पूरा और छः एकम छः। और यदि आपको समझ में नहीं आ रहा छः कैसे लेना है तो इस एक अंक को आप छुपा दीजिए। तो दस का जब हम करेंगे, यहाँ पर भी पहले से तो छः था नहीं, दस था अकेला तो दस छंग साठ होता है। हम ऐसे भी पता कर सकते हैं कि यहाँ पर छः आएगा। तो इसका वर्गमूल हो जाएगा तीन हज़ार एक सौ छत्तीस का, ये होगा छप्पन। अब इसी का है दसवां भाग, इसमें हमें दिया है संख्या नौ सौ। तो हम नौ सौ को वर्गमूल इसके निशान के अंदर लिखेंगे। अब यहाँ पर दो दो संख्याओं के जोड़े बनाएँगे दाईं ओर से, तो नौ अकेला बचा, सबको मालूम है तीन तिया नौ होता है, ये पूरा पूरा चला जाएगा। यहाँ शेषफल बचा शून्य, तीन और तीन हो गए छः। अब यहाँ पर संख्याएँ जोड़े से उतरती हैं तो दो शून्य उतार लेंगे। अब जब हमें शून्य चाहिए है किसी भी संख्या गुणा करके तो हम यहाँ शून्य लेंगे, यहाँ शून्य लिया है तो फिर यहाँ ऊपर भी शून्य लेंगे, तो ये हो जाएगा साठ शून्यम शून्य। इस तरह से नौ सौ का वर्गमूल हो जाएगा तीस। सब बच्चे नौ सौ का वर्गमूल निकालने में बहुत गलती करते हैं।
तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान से करिए, एग्ज़ाम में ये वाले क्वेश्चन ज़रूर आएँगे जिसमें ज़ीरो हो, ये इस तरह से। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये प्रश्न समझ में आ गए होंगे। कहीं कोई प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट्स में लिखकर पूछ सकते हैं। ये प्रस्तुति टेन फिंगर चैनल की ओर से थी। देखने के लिए धन्यवाद।